हेलो दोस्तों, इंडियन post office में बम्पर पदों पर भर्ती आई है। यह जो भर्ती है कुल अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पदों पर है, बहुत अधिक पदों पर भर्ती है। तो चलिए इस भर्ती के बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में आप लोगों को देंगे। इस form को कौन-कौन फिलअप कर सकता है, form भरने के लिए क्या कुछ कंडीशन है, किस राज्य में कितना क्या सीट है, इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे और salary स्लिप भी आप लोगों को दिखाएंगे। अगर आप ये उम्मीद कर रहे हैं कि इसमें बहुत कम salary मिलता है तो ऐसा कुछ भी नहीं है, salary भी अच्छा खासा दिया जाएगा। तो आगे आप लोगों को salary स्लिप भी दिखाएंगे कितना क्या salary मिलता है। तो यहाँ पर चलिए देख लीजिए form भरने का क्या कुछ प्रक्रिया है और कैसे क्या इसमें सिलेक्शन होगा। तो टोटल सीट की संख्या देखिएगा अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस है। पोस्ट का नाम है gramin dak sevak। इसमें तीन तरह का पोस्ट है, जीडीएस एक बीपीएम हो गया, एबी बीपीएम और तीसरा यहाँ पर डाक सेवक है। Form आपको इंडियन post office का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर नाम दिया हुआ है Indian post GDS online dot G O V dot in official website से आपको form फिलअप करना है। बाकी यहाँ पर देखिएगा form भराना कल से ही शुरू है, दो मई से ही शुरू है, लेकिन अभी वेबसाइट सही तरीके से काम नहीं कर रहा है। दो तीन दिनों में वेबसाइट सही तरीके से काम करने लगेगा, इसके बाद आप बिल्कुल form फिलअप कर पाइएगा। लास्ट डेट जो है पाँच जून दो हज़ार बाईस है, तो लास्ट डेट से पहले आप form फिलअप कर लीजिएगा। इसके बाद और भी चीज़ें यहाँ पर देख लीजिए क्वालिफिकेशन डिटेल्स के बारे में। तो यहाँ पर एलिजिबिलिटी योग्यता के बारे में है। तो पहला कंडीशन एज का है, यानी उम्र का है। तो मिनिमम एज न्यूनतम उम्र जो मांगा जा रहा है अठारह साल, और ये जो होना चाहिए form भरने की अंतिम तिथि, form भरने की जो अंतिम तिथि है पाँच जून दो हज़ार बाईस है। अगर पाँच जून दो हज़ार बाईस तक अगर आपका मिनिमम एज अठारह साल कंप्लीट हो गया है, बिल्कुल आप इस form को भर सकते हैं। मैक्सिमम एज की बात करें तो चालीस साल यहाँ पर मैक्सिमम एज रखा गया और मैक्सिमम एज में अलग-अलग कैटेगरी का छूट भी है। यहाँ से एज को लेकर भी डाउट क्लियर हो गया। छूट में देखिएगा तो S C S T category में पाँच साल है, ओबीसी में तीन साल है, दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए दस साल, अलग-अलग यहाँ पर क्राइटेरिया दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए भी छूट है, तो इसी के बारे में यहाँ पर कंडीशन है। अब यहाँ पर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन शैक्षणिक योग्यता देख लीजिए। तो शैक्षणिक योग्यता जो है टेंथ है। यहाँ पर देखिएगा secondary school examination pass certificate of tenth standard, तो अगर दसवीं लेवल का डिग्री है तो बिल्कुल आप इस form को भर सकते हैं। और यहाँ पर विषय का भी कंडीशन रखा गया मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश। तो दसवीं में सभी आप किसी भी बोर्ड से अगर आप पास किए तो गणित और इंग्लिश रहता ही है। बिहार बोर्ड से भी आप पास किए होंगे तो पांच सब्जेक्ट कंपलसरी रहता है अभी, और इंग्लिश को ऐच्छिक में रखा गया फिर भी इंग्लिश रहता ही है। तो किसी भी बोर्ड से आप पास है तो गणित और इंग्लिश तो होगा ही, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप बिल्कुल form को फिलअप कर सकते हैं। तो इसी के बारे में है। और यहाँ पर है तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी सेंट्रल लेवल से, यानी सीबीएसई से या फिर स्टेट गवर्नमेंट, बिहार बोर्ड से या उत्तर प्रदेश बोर्ड, मध्य प्रदेश बोर्ड, किसी भी बोर्ड से अगर आप टेंथ पास किए तो बिल्कुल आप form फिलअप कर सकते हैं। और किस राज्य में कितना क्या सीट है और आप दूसरे राज्य में form फिलअप कर सकते हैं, यानी इसके बारे में भी आगे आप लोगों को बताएंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए compulsory knowledge of local language, तो ये ज़रूरी यहाँ पर इसलिए रखा गया है कि ये जो जॉब है ग्रामीण क्षेत्र से संबंधित। अगर आप बिहार से और साउथ स्टेट में अगर तमिलनाडु या कर्नाटक में अगर आप form फिलअप कर देते फिर वहाँ का आपको लैंग्वेज पता नहीं रहेगा, फिर लोगों से बात कैसे कर पाइएगा। तो इसी के लिए यहाँ पर लोकल लैंग्वेज का कंपलसरी रखा गया है। तो form आप किसी भी स्टेट में भर सकते हैं, बस आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए।
इसके बाद यहाँ पर नॉलेज ऑफ साइकिलिंग है, तो साइकिल चलाने का नॉलेज होना चाहिए, तो ये तो सभी को है, इसमें तो कोई दिक्कत आपको होगा नहीं। और भी चीज़ें यहाँ पर देखिएगा तो यहाँ से देख लीजिए जो भी मेन मेन चीज़ें जो आपके लिए ज़रूरी है इसके बारे में आप लोगों को बताएंगे। और यहाँ पर कुछ कंडीशन रखा गया, जैसे post office में क्या कुछ काम होता है, इसी सब के बारे में यहाँ पर है। इसके बाद यहाँ पर ब्रांच post office के बारे में बताया गया है, तो इसमें तीन तरह का पोस्ट आ गया, job profile भी बताया गया है कि आपका क्या काम रहेगा। और यहाँ पर देखिएगा एटीएम सबसे रिलेटेड है, तो post office में एटीएम और आप सभी को पता ही होगा इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक और post office को पेमेंट बैंक की तरह हो गया है, तो इसमें पैसा निकाल आप जमा भी कर सकते हैं, तो इसी सब के बारे में उसी से रिलेटेड आपका काम रहेगा। और जैसे जीडीएस ब्रांच तो 10 बाय 10 फीट का रहेगा, ये सब के बारे में है कि जहाँ पर रहेगा उस अकॉर्डिंग आपको ड्यूटी ये सब दिया जाएगा। और चीज़ें यहाँ पर देखिएगा तो method of submission application fee के बारे में है, तो Indian post G D S online dot G O V dot in official website से आपको form फिलअप करना है। तो पहले तो form का फ़ी भी नहीं रहता था, इस बार रखा गया है तो सौ रुपये है, सभी कैटेगरी के लिए नहीं है। अगर आप किसी भी कैटेगरी से फीमेल है तो आपको कोई भी form का फ़ी नहीं देना पड़ेगा, यानी जीरो रुपया हो गया। और अगर आप general category, E W S category, O B C category से पुरुष है तो आपको एक सौ रुपये पेमेंट करना पड़ेगा। S C S T category में कोई भी पेमेंट नहीं है और सभी कैटेगरी में महिलाओं के लिए फ़ी में छूट है। दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए भी और ट्रांसजेंडर के लिए भी फ़ी में छूट है। इसके बाद form कैसे फिलअप करना है तो इंडियन post office का ऑफिशियल वेबसाइट से आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। इसके बाद आपको form फिलअप करना है। तो रजिस्ट्रेशन के समय आपसे यहाँ पर चीज़ें मांगा जाएगा और ये जो भी चीज़ें हैं आपको टेंथ सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग फिलअप करना है। कुछ भी गलत यहाँ पर फिलअप मत कीजिएगा, हूबहू जो टेंथ सर्टिफिकेट पर स्पेलिंग दिया हुआ है, नाम, father's name, date of birth, ये सब चीज़ें आपको फिलअप करना है। अपना एक्टिव मोबाइल नंबर देना, ईमेल आईडी देना। भविष्य में अगर आपका सिलेक्शन होता है तो मोबाइल नंबर पर एसएमएस के माध्यम से और ईमेल आईडी पर आपको सूचना दी जाएगी। डेट ऑफ बर्थ सही तरीके से फिलअप कीजिएगा। जेंडर, कम्युनिटी, अगर आप दिव्यांग अभ्यर्थी है तो उससे रिलेटेड। इसके बाद यहाँ पर लैंग्वेज स्टडीज टेंथ क्लास, तो टेंथ क्लास में कौन कौन सा भाषा पढ़े उससे रिलेटेड, और किस बोर्ड से आप किस राज्य से टेंथ पास किए इसके बारे में, कब पास किए हैं टेंथ, ये चीज़ हो गया। और फोटोग्राफ स्कैन आपको अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करना है। और एक कैंडिडेट के लिए कहा गया कि आपको केवल एक ही रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आप एक से अधिक रजिस्ट्रेशन करते हैं या एक से अधिक form फिलअप करते हैं तो डुप्लीकेट के कंडीशन में आपका आवेदन रद्द कर दिया जाएगा। इसी के बारे में यहाँ पर है। और भी चीज़ें यहाँ पर देखिएगा तो पोस्ट प्रेफरेंस भी भरवाया जाएगा पांच तरह का, एक दो तीन चार, इस तरह से आप पोस्ट प्रेफरेंस भर सकते हैं, आगे बताया गया इसके बारे में। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा फ़ी पेमेंट, तो एक सौ रुपये ये तो आप समझ ही लिए कि ऑनलाइन आप किसी भी माध्यम से फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद अपलोडिंग डॉक्यूमेंट, तो डॉक्यूमेंट में दो ही चीज़ आपको अपलोड करना है, एक सिग्नेचर एक फोटो। इसी के बारे में रिसेंट फोटोग्राफ पचास के बी से अधिक साइज का नहीं होना चाहिए और सिग्नेचर तो बीस के बी से अधिक साइज का नहीं होना चाहिए। अब यहाँ पर जो सिलेक्शन होता है इसमें टेंथ के मार्क्स के आधार पर, तो इसी के बारे में टेंथ क्लास मार्क्स डिटेल्स, तो आपको सही तरीके से फिलअप करना है। अगर आपका सर्टिफिकेट, अगर आप सीबीएसई बोर्ड से हैं, सीजीपीए या फिर ग्रेड अन्य माध्यमों में दिया हो तो इसको कन्वर्ट करके आपको परसेंटेज मार्क्स में देना पड़ेगा। इसी के बारे में है।
और आगे रूल भी बताएगा। job profile देखिएगा तो ब्रांच पोस्ट मास्टर का job profile यहाँ पर है, कैरिंग आउट ट्रांजेक्शन। तो मेन यहाँ पर जो है देखिएगा तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक जो बना है, तो अब इसमें क्या होता है कि घर घर जा कर के आप जो भी यहाँ पर खाता खुलवाए उसको अकाउंट से पैसा निकाल करके थंब दे करके आप पैसा दे सकते हैं, इस तरह से सुविधा है। तो इसी के बारे में यहाँ पर है कैरिंग आउट ट्रांजैक्शन ऑफलाइन या online branch post office Indian post payment bank का, और डिवाइस मोबाइल डिवाइस या स्मार्टफोन के माध्यम से आपको पेमेंट देना पड़ेगा और आप जमा भी ले सकते हैं। इसी सब के बारे में बाकी यहाँ पर मार्केटिंग हो गया और भारत सरकार की जो भी योजनाएँ हैं बिजनेस से रिलेटेड और जो भी योजनाएँ हैं जैसे यहाँ पर सुकन्या समृद्धि योजना है, तो ये सब चीज़ें के बारे में आप लोगों को बताइएगा और खाता खोलिएगा, ये सब चीज़ें के बारे में यहाँ पर बताया गया। तो यही मेन वर्कलोड यहाँ पर है, job profile के बारे में देख सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पर same assistant branch post master का, तो इसमें भी सेम इसी तरह से सेल ऑफ स्टैम्प्स यानी स्टाम्प को आपको सेल करना है, ट्रांजैक्शन आईपीपीबी यानी इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक से संबंधित ट्रांजैक्शन, ये सब चीज़ें डोर स्टेप यानी घर घर जा करके आपको ये सब चीज़ें देना पड़ेगा। और भारत सरकार की जो योजनाएं हैं उसी के बारे में यहाँ पर है, डोर टू डोर लोगों को उसके बारे में बताना है और उससे संबंधित जो भी है जैसे खाता संबंधित है तो खाता आपको खोलना है, ये सब चीज़ें हो गया। डाक सेवक में भी लगभग सेम ही इसी तरह का वर्क प्रोफाइल है, यहाँ पर देख सकते हैं। डाक सेवक में आपको आरएमएस यानी रेलवे में भी ड्यूटी दिया जा सकता है, रेलवे मेल सर्विस में भी आपका ड्यूटी दिया सकता है, इसी के बारे में यहाँ पर है एक एक्स्ट्रा चीज़ इसमें जुट गया है। और यहाँ पर सिलेक्शन कैसे क्या होगा, तो सिलेक्शन जो होगा टेंथ के मार्क्स के आधार पर। सबसे पहले आपको जीडीएस का form फिलअप करना पड़ेगा और टेंथ में जो भी आपका परसेंटेज मार्क्स रहेगा उस अकॉर्डिंग शॉर्ट लिस्टेड किया जाएगा और उस अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। जो भी आप प्रेफरेंस दिए रहिएगा उस अकॉर्डिंग आपका सिलेक्शन होगा। इसमें एग्जाम नहीं है, आपको परसेंटेज मार्क्स के आधार पर सिलेक्शन होगा। अगर टेंथ में अच्छा मार्क्स है तो बिल्कुल आप form फिलअप कर दीजिए, वैसे एक सौ रुपये ही लग रहा है और सभी महिला अभ्यर्थियों के लिए फी में छूट ही है, तो इसी के बारे में यहाँ पर दिया हो। और टेंथ स्टैंडर्ड का जो है सर्टिफिकेट परसेंटेज मार्क्स चार डेसिमल तक देना। अगर आपका परसेंटेज इस तरह से बासठ पॉइंट टू फाइव तो टू फाइव तक दीजिए, नहीं तो अगर इसके बाद भी अगर वन थ्री इस तरह से आ रहा है तो वन थ्री तक आपको चार डेसिमल तक देना है। ग्रेड पॉइंट के बारे में यहाँ पर फॉर्मूला बताया गया, ए वन ग्रेड है तो ग्रेड पॉइंट दस हो गया, मल्टीपल फैक्टर नाइन पॉइंट फाइव से आपको गुना करके परसेंटेज निकालना है, इसी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। और चलिए आगे आप लोगों को सैलरी स्लिप दिखा रहे हैं, सैलरी स्लिप में कितना क्या सैलरी मिलता है। तो यहाँ पर देखिएगा पूरी प्रक्रिया जो है सिलेक्शन प्रोसेस 15 नवंबर 2022 तक कंप्लीट हो जाएगा और जो भी प्रक्रिया रहेगी ईमेल और एसएमएस के माध्यम से आपको सूचना दी जाएगी अगर आपको शॉर्ट लिस्टेड किया जाता है। और इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन देखिएगा तो यहाँ पर भी देख सकते हैं, जो भी इसमें मेन मेन चीज़ें थी इसके बारे में आप लोगों को बता दिए। सैलरी के बारे में देखिएगा तो यहाँ पर सैलरी के बारे में दिया हुआ है।
salary के बारे में यहाँ से आप देख लीजिए। यहाँ पर देखिएगा तो दिया हुआ है salary के बारे में बीपीएम बीपीएम का जो salary है बारह हज़ार है और ये जो है टीआरसीए के अकॉर्डिंग चार घंटे का salary है। इसके बाद एबी बीपीएम और डाक सेवक का दस हज़ार। अब आपके मन में ये डाउट होगा क्या इसमें बारह हज़ार ही salary मिलता है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं। यहाँ से आप salary स्लिप देख लीजिए। Salary स्लिप देखिएगा तो ये जो है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर का है, ये भी बीपीएम का salary है यहाँ पर। और इसमें देखिएगा तो दस हज़ार है, दस हज़ार तीन सौ इसलिए है कि तीन सौ रुपये हर साल इसमें salary बढ़ता है और दस हज़ार तीन सौ रुपये हो गया। इसके बाद इसमें डीए भी दिया जाता है, महंगाई भत्ता भी दिया जाता है, पैंतीस सौ दो रुपया महंगाई भत्ता दिया गया और कंबाइंड ड्यूटी अलाउंस भी दिया गया उन्नीस सौ पचास। इस तरह से सभी जोड़ करके जो यहाँ पर हो रहा है उन्नीस सभी जोड़ करके हो रहा है पंद्रह हज़ार सात सौ बावन रुपये, पंद्रह हज़ार सात सौ बावन रुपया। तभी आप शुरू में ज्वाइन कीजिएगा तो लगभग पंद्रह हज़ार salary मिलेगा और धीरे धीरे इसमें और भी सुविधाएं ऐड की जाएगी तो इससे भी अधिक आप लोगों को salary मिलेगा। अगर आपका यहाँ पर देखिएगा ये जो दस हज़ार वाले पोस्ट पर अगर salary सिलेक्शन होता है तो इसमें आपको पंद्रह हज़ार इन हैंड salary मिलेगा। अगर बारह हज़ार वाले पोस्ट पर सिलेक्शन होता है तो शुरू में आप लोगों को अठारह हज़ार salary मिलेगा। तो salary आप ये नहीं कह सकते कि बहुत कम है और सिलेक्शन इसमें बिना एग्जाम के आधार पर हो रहा है, परसेंटेज मार्क्स के आधार पर हो रहा है, तो इसलिए यहाँ पर salary इसी अकॉर्डिंग दिया जा रहा है। अब किस राज्य में कितना क्या सीट है तो सीट के बारे में यहाँ से देख लीजिए। अभी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन नहीं हो रहा है। और यहाँ पर देखिएगा सीट के बारे में, तो यहाँ पर है आंध्र प्रदेश सत्रह सौ सोलह सीट, असम से ग्यारह सौ तैंतालीस, बिहार से नौ सौ नब्बे है, छत्तीसगढ़ से बारह सौ तिरपन। अब आपके मन में ये डाउट होगा क्या हम बिहार से है तो बिहार से ही form फिलअप करेंगे, उत्तर प्रदेश से है तो उत्तर प्रदेश से ही form फिलअप, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आप किसी भी जोन में form फिलअप कर सकते हैं, यानी किसी भी स्टेट में form फिलअप कर सकते हैं, बस आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए। अगर आप तमिलनाडु में form फिलअप करते हैं तो अड़तालीस सौ दस सीट है, और अगर आप वहाँ पर तमिल भाषा सीख लेते हैं बोलना और बात करना तो बिल्कुल आप form फिलअप कर दीजिए। अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो लोकल लैंग्वेज आता है तो कोई दिक्कत नहीं होगा। आप देखिएगा मध्य प्रदेश में तो चार हज़ार चौहत्तर सीट है, जहाँ अधिक सीट है वहाँ भी आप form फिलअप कर सकते हैं, इससे कोई भी दिक्कत नहीं होगा। ये ऑल इंडिया बेसिस पर है, बस आपको लोकल लैंग्वेज आना चाहिए। तो यहाँ से आप लोगों को ये भी समझ में आ गया कितना क्या सीट है और इसमें salary कितना क्या मिलता है। यहाँ से आप salary भी स्लिप भी देख ही लिए।